हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है दो दिसंबर और आज दो दिसंबर से बनने वाले सभी Current Affairs को हम डिस्कस करेंगे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। भारतीय सेना द्वारा किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में सुदर्शन प्रहार नाम से एक युद्ध अभ्यास प्रारंभ किया गया? तो उसका सही आंसर होगा राजस्थान। तो ध्यान रखेंगे, अभी हाल ही में भारतीय सेना के द्वारा राजस्थान के थार मरुस्थल में एक युद्ध अभ्यास किया गया जिसका नाम सुदर्शन प्रहार रखा गया। अभी हाल ही में किस राज्य में तीसवां हॉर्नबिल महोत्सव शुरू हुआ? तो उसका सही आंसर होगा नागालैंड। अभी हाल ही में एक दिसंबर से दस दिसंबर तक चलने वाले एक सबसे बड़े नागालैंड के फेस्टिवल हॉर्नबिल का शुभारंभ हुआ। इस फेस्टिवल में मुख्य अतिथि के रूप में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ शामिल हुए। यह फेस्टिवल नागालैंड का एक प्रसिद्ध फेस्टिवल है तथा यह नागालैंड के विरासत गाँव किसामा, ध्यान रखेंगे, नागालैंड के हेरिटेज विलेज किसामा में प्रारंभ हुआ। यह एक, यह त्यौहार प्रतिवर्ष दिसंबर के महीने में मनाया जाता है तथा इसे नागालैंड में त्योहारों का त्यौहार कहा जाता है। प्रख्यात कवि और फिल्म प्रमाणन बोर्ड के अध्यक्ष प्रसून जोशी को किस राज्य का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया? तो अभी हाल ही में प्रसून जोशी, जो भारत के जाने माने गीतकार, कवि और भारतीय फिल्म बोर्ड के अध्यक्ष भी हैं, इनको अभी हाल ही में उत्तराखंड सरकार के द्वारा अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। अभी इससे पहले उत्तराखंड सरकार के द्वारा इन्हें अपना सर्वोच्च सम्मान उत्तराखंड सम्मान से भी सम्मानित किया गया था। किस राज्य द्वारा एक दिसंबर 2022 को अपनी स्थापना का साठवां स्थापना दिवस मनाया गया? तो नागालैंड। इसका सही आंसर होगा नागालैंड। अभी हाल ही में नागालैंड के द्वारा एक दिसंबर को अपनी स्थापना का साठवां स्थापना दिवस मनाया गया। नागालैंड की स्थापना एक दिसंबर उन्नीस को एक राज्य के रूप में की गई तथा ये भारत का राज्य बनने के क्रम में सोलहवां राज्य था। तो एक दिसंबर उन्नीस को नागालैंड को राज्य का दर्जा दिया गया, भारतीय संघ में शामिल किया गया तथा इसको भारत, भारत का सोलहवां राज्य बनाया गया। नागालैंड की राजधानी कोहिमा है तथा नागालैंड के मुख्यमंत्री नेफ्यू रियो और राज्यपाल जगदीश मुखी हैं।
भारत द्वारा औपचारिक रूप से किस तिथि को जी ट्वेंटी की अध्यक्षता संभाल ली? तो ध्यान रखेंगे एक दिसंबर। अभी हाल ही में एक दिसंबर को भारत द्वारा एक दिसंबर 2022 को भारत द्वारा जी ट्वेंटी सम्मेलन की 2022 की अध्यक्षता ग्रहण की गई। भारत जी ट्वेंटी का एक दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक अध्यक्ष रहेगा तथा भारत ने यह अध्यक्षता इंडोनेशिया से ग्रहण की है। 2023 में ध्यान रखेंगे 2023 में जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन भारत के नई दिल्ली में संपन्न होगा, जिसमें विश्व के तमाम बड़े नेता शामिल होंगे। भारत ने जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की थीम भी लॉन्च कर दी है, जो प्रधानमंत्री के द्वारा लॉन्च की गई। यह थीम है one earth, one family, one future, यानी कि एक धरती, एक परिवार और एक भविष्य। जी ट्वेंटी का भारत के द्वारा लोगो भी लॉन्च किया गया है, जो कमल के फूल पर पृथ्वी है। कमल हमारा राष्ट्रीय फूल है। इस लोगों में कुल सात पंखुड़ियाँ हैं, जो सात महाद्वीपों को और संगीत के सात स्वरों को दर्शाती हैं। भारत ऑस्ट्रेलिया आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता, India Australia economic cooperation and trade agreement कब से लागू होगा? तो 29 दिसंबर 2022 से Bharat Australia E C T A, India Australia E C T A economic cooperation and trade agreement को लागू कर दिया जाएगा। आपको मालूम होगा अभी हाल ही में ऑस्ट्रेलिया की संसद द्वारा भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, मुक्त व्यापार समझौते को भी को भी संसद के द्वारा पास किया गया था। चर्चा में रहा कमचटका प्रायद्वीप किस देश में स्थित है? तो चर्चा में रहा कमचटका प्रायद्वीप रूस में स्थित है। अभी हाल ही में यहाँ पर दो ज्वालामुखियों का विस्फोट हुआ, जिस कारण से यह प्रायद्वीप चर्चा में आ गया। तो देखिए ये मैप में कमचटका प्रायद्वीप है, जो ओखोटस्क सागर और प्रशांत महासागर से घिरा हुआ है। यह रूस के अधिकार क्षेत्र में है और यह fire ring of the Pacific, यानी कि आग की अंगूठी, प्रशांत महासागर के आग की अंगूठी में स्थित एक क्षेत्र है, जो ज्वालामुखी क्षेत्र है। तथा यहाँ पर विश्व के इस इस पूरे क्षेत्र में विश्व के लगभग दो तिहाई ज्वालामुखी स्थित है। इसी क्षेत्र में कमचटका प्रायद्वीप भी स्थित है और अभी हाल ही में यहाँ पर दो ज्वालामुखियों का विस्फोट हुआ, उनका उनमें उद्गार हुआ। एक और चीज़ ध्यान रखेंगे, अमेरिका के हवाई द्वीप में, अमेरिका के हवाई द्वीप में अभी हाल ही में विश्व का सबसे बड़ा और सबसे सक्रिय ज्वालामुखी मोना लोआ में भी विस्फोट हुआ, जो लगातार अपना लावा उगल उगल रहा है। तो ध्यान रखिए, मोना लोआ ज्वालामुखी हवाई द्वीप में है। किस खिलाड़ी को भारतीय खेलों का सर्वोच्च सम्मान राष्ट्रीय खेल पुरस्कार ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 प्रदान किया गया? तो टेबल टेनिस खिलाड़ी अचंता शरद कमल को वर्ष 2022 का खेलों का सर्वोच्च सम्मान मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इस पुरस्कार के अंतर्गत 25 लाख रुपए की धनराशि प्रदान की जाती है। ध्यान रखिए 25 लाख रुपए की धनराशि इस पुरस्कार में दी जाती है। अजंता अजंता शरद कमल मनिका बत्रा के बाद दूसरे ऐसे टेबल टेनिस खिलाड़ी है जिन्हें यह खेलों का सर्वोच्च सम्मान प्रदान किया गया है। वर्ष 2022 के लिए कुल कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो उसका सही आंसर होगा 25। वर्ष 2022 में कुल 25 खिलाड़ियों को खेलों का दूसरा सर्वोच्च सम्मान अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इस पुरस्कार के इस पुरस्कार की स्थापना 1961 में हुई थी तथा इस पुरस्कार के अंतर्गत 15 लाख रुपए की धनराशि, ध्यान रखेंगे 15 लाख रुपए की धनराशि इनाम स्वरूप दी जाती है। Maulana Abul Kalam Azad M A K A trophy 2022 किसे प्रदान की गई? तो गुरु नानक देव, अमृतसर के गुरु नानक देव विश्वविद्यालय को वर्ष 2022 की मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी प्रदान की गई तथा यह विश्वविद्यालय इस ट्रॉफी को सर्वाधिक जीतने वाला विश्वविद्यालय भी है। तो ध्यान रखेंगे, इस ट्रॉफी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी का संबंध खेलों से है तथा इसको सर्वाधिक बार गुरु नानक देव विश्वविद्यालय के द्वारा ही जीता गया है। दूसरे नंबर में इस ट्रॉफी को जीतने वाला यूनिवर्सिटी पंजाब यूनिवर्सिटी है। चलिए आज के इस वीडियो में हम जीएस से संबंधित भी एक टॉपिक को रोज डिस्कस करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है सियाचिन। सियाचिन का शाब्दिक अर्थ क्या आपको पता है? सियाचिन का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो सियाचिन पाक अधिकृत कश्मीर में स्थित बल्तिस्तान बल्तिस्तान में एक जगह है जहाँ पर कि की बल्ती भाषा में सियाचिन में सिया का जो अर्थ होता है, सिया का जो अर्थ है वो जंगली गुलाब है। ध्यान रखेंगे, सिया का अर्थ है जंगली गुलाब, जबकि चुन का अर्थ, इसमें चिन को चुन के स्थान पर लिया जाएगा, जिसका अर्थ होता है बहुतायत, यानी कि सियाचिन का शाब्दिक अर्थ हुआ गुलाबों की बहुतायत या गुलाबों गुलाबों की भरमार, एक ऐसा स्थान जहाँ पे बहुत अधिक मात्रा में गुलाब पाए जाते हैं। सियाचिन एक ग्लेशियर है जो हिमालय के पूर्वी काराकोरम पर्वतमाला में भारत और पाक नियंत्रण रेखा के पास स्थित है तथा इस पर वर्तमान में भारत का अधिकार है और यह पृथ्वी और यह हमारी धरती पर स्थित दुनिया का सबसे ऊँचा युद्ध का मैदान है। ध्यान रखेंगे, सियाचिन को भारतीय सेना के द्वारा पाकिस्तानी अधिकार से मुक्त कराने के लिए उन्नीस सौ चौरासी में ऑपरेशन मेघदूत को चलाया गया था। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि ऑपरेशन मेघदूत क्या है, तो उन्नीस सौ चौरासी में भारतीय सेना के द्वारा सियाचिन को पाकिस्तान से मुक्त कराने के लिए चलाया गया ऑपरेशन है ऑपरेशन मेघदूत। तो वर्तमान समय में सियाचिन भारत में स्थित है और इस पर भारत का अधिकार है तथा ये दुनिया का सबसे ऊँचा highest battle field of the world है ये। तो चलिए आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे जो हमने अपने अगले पिछले वीडियो में एक क्वेश्चन पूछा था। क्वेश्चन ये था कि डब्ल्यू एच ओ के द्वारा मंकी मंकी पॉक्स का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है, तो उसका सही आंसर होगा एम पॉक्स। तो ध्यान रखेंगे डब्ल्यू एच ओ के द्वारा मंकी पॉक्स का नाम बदलकर एम पॉक्स कर दिया गया है। ओके, तो अब आपको हमारे इस वीडियो के क्वेश्चन का आंसर देना है। इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में देंगे और हम आपको इसका सही आंसर अपने अगले वीडियो में शेयर करेंगे। तो क्वेश्चन है आप लोगों के लिए कि अभी हाल ही में किस पशु की घटती आबादी को रोकने के लिए तथा उसके संरक्षण के लिए F S S A I के द्वारा इस पशु को खाद्य पशु यानी कि फूड एनिमल का दर्जा दिया गया है। ध्यान रखिए अभी हाल ही में किस पशु को F S S A I के द्वारा फूड एनिमल का के रूप में मान्यता दी गई है। तो आपको हमें इस प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है तथा हम इसका सही आंसर अपने अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो उम्मीद करते हैं आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।